हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको वोई सोफ मर्डर रहे ये 2007 की कोरियन मिस्ट्री मूवी एक्स्प्लेंग करने वालो इस मूवी में एक बड़े से न्यूस एंकरर का बेटा किड्नैप हो जाता है और इसके बाद इस किड्नैपर को ढूणने के लिए cat and mouse स्टार्ट हो जाती है ये मूवी एक real life story है और इसके fact आपको मूवी के end में पता चलेंगे तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा main character हान में दिखता है ये एक news anchor होता है ये एक बड़े से channel के लिए काम करता है और nationwide सब लोग से जानते है आज रात की news में ये ये भी news cover करता है कि देश में बहुत सारी kidnapping हो रही है खिर्णे पिन होने के बाद ये खिर्णे पर छोटे बच्चो को मार देता है रात में हम देखते है कि अपने बीवी और बच्चे के पास स्थान आता है इसका बच्चा सोया होता है पर फिर भी इसे उठा देता है ये अपने बच्चे से बहुत प्यार करता है इसे कहता है क कि तुम्हीं जितना चाहिए उतना तुम खाओ, इसका बच्चा बहुत ही फैट होता है, पर मदर इसको हमेशा डाटती रहती है, पर हानुसे कहता है कि तुम्हीं जो भी चाहिए वो तुम खा सकते हो, मैं तुम्हारे लिए सब कुछ ला कर दे सकता हूँ, मदर का नाम जी जब सुभा होती है, तो जी सुन अपने बेटे को कुछ भी अनेलदी खाने नहीं देती, उसे डॉक्टर के बास शेक अप करने के लिए लेकर जाती है, उसे दोड़ाती है, इसके बॉड़ी में कितने फैट है और इसे कितने कम करने चाहिए, यह सब का हिसा वो लगाती है, अब हमें दीखता है कि इनका बेटा जब स्कुल से वापस आता है, तो उसका इस सिक्रेट प्लेस होता है, यहाँ जाकर वो खेलता है, उसे भी अपने फादर की तरह न्यूज में आंकरिंग करने होती है, जब वे बिल्डी में आता है, तब लीव से उपर आ रहा होता है, कि ऐसा प्रिटेंड कर रहा होता है, कि सीडी चड़ कर आया है, पर जी सुन यह पहचान लेती है, यह इसे नीचे जाकर स्टेर से आने के लिए कहती है, जब यह उपर बहुँचाता है, तो यह बहुत ठक जाता है, कहता है कि ऐसा तुम मेरे साथ क्यों करती हो, क्या तुम म मैं हमें दिखता है इनका बेटा यहां से गायब हो चुका है जिस उन बहुत ही वेट करती है पर फिर भी यह आता ही नहीं वो वरीर हो जाती है थोड़ी देर बाद जब हान घर पर आता है तो उससे भी कहती है हान कहता है कि ज़रा वेट कर लो यह यही कही होगा अब बहुत ही देर हो जाती है हान भी वरी करने लग जाता है जहां कहीं भी इनका बेटा जा सकता है सब जगा पर यह कॉल लगाते है पर यह कहीं भी नहीं होता जिस उन पुलिस को कॉल लगाना चाहती है पर हान उसे रोक लेता है थोड़े दिर में इन्हें कॉल आ जाता है ये किड्नेवर का कॉल होता है हान जब फोन उठाता है तो किड्नेवर कहता है तुम तो मुझे बहुत ही काम लग रहे हो मुझे लगा था कि तुम वरीड होगे ये किड्नेवर फिर उसे इंस्ट्रेक्शन देता है वो कहता है तुम नेक्स दिन हमें दिखता है कि हान अपने वर्क पर जा रहा होता है जिसन कहती है कि इस situation में तुम काम पर कैसे जा सकते हो हान कहता है कि मेरे उपर responsibility है मैं ऐसी वर्क skip नहीं कर सकता मैं जाओंगा और किसी और को भी इंचार्ज करकर आओंगा बैंग में जाकर वो आज लोन भी निकालने वाला होता है और फिर लोन वेगरा निकालता है किनरफर हान को inform करता है गाडी लेकर उसे एरपोर्ट तक जाना है वहाँ जाने के बाद सब कार के ढोर्स वेगरा ओपन कर देने हैं और वहाँ से निकल जाना है हान अपने बेटे के बारे में पोच्छता है किर्णापर कहता है एक बार मुझे पैसे मिल गए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा मदर को जब किर्णापर को कौलाता है तो मदर उसे कहती है प्लीज उसे खाना देतो वो बहुत ही बड़ा लगता है और वो बहुत ही वीक है किर्णापर कहता है इसे Chinese word चाहिए जिसुन कहे दिये कि उसके लिए अच्छा नहीं है या अपने बेटे से बात करना जाती है पर किर्णापर कहता है कि वो अब स्वया हुआ है हान को किर्णापर ने बोला था कि अब उसे बैक छोड़ कर वहाँ से निकल जाना है घर पर उसे जाना था पर हान वहाँ से नहीं जाता थोड़ी दिर में हान की गाड़ी में फोन बजने लग जाता है वो भागते भागते उसके पास जाता है किर्णाबर कहता है तुम्हें कहा था तुम्हें घर जाना है हन बोलता है कि इसे किसे गाड़ी में उपन छोड़ कर जा सकता हो अगर किसी भी random person ने ये पैसे ले लिये तो ये problem हो जाएगा किर्णाबर कहता है कि तुम्हें वरी करनी की जुरूरत नहीं थी जीसुन से जब किर्णाबर की बात हो रही थी तो जीसुन ने फोन ज़रा लेट उठाया था किर्णाबर उसे फिर से warning देता है तीन रिंग होने से पहले ही call उठ जाना चाहिए किर्णाबर अब हान से कहता है कि अलग place पर अब तुम्हें जाना है वो उसे एक location देता है वो उसके पास एक tea house है वहाँ जाकर वो बैठ है इसे उसके instructions होते है अब जीसुन को किर्णाबर कॉल करता है वो कहता है कि जो tea house था वो बन हो चुका है उसे chicken place पर जाने के लिए कहो हान जब chicken place पर पहुचता है तो सब कुछ लोगों को देख रहा होता है उसे लगता है यहाँ उसे किर्णाबर मिल सकता है suspicious आदमी उसे दिखता है तो उसकी color पकड़ लेता है यह उसे सवाल पुचता है कि वो कौन है क्या कर रहा है यह आदमी कहता है कि मैं police हूँ तुम्हारे wife ने यह सब situation police को inform की थी किर्णाबर जिसुन को call करता है और कहता है कि अब तुमारे बच्चे को मैं कुछ भी खाने के लिए नहीं दूगा जिसुन रोने लग जाती कहती है कि police उसे कुछ दे दो पर एक किर्णाबर मानने वाला नहीं होता हान जिसुन बच्चिड गया होता है वो जिसुन को call लगा कर कहता है कि उसे police को inform नहीं करना चाहिए था हान जब उस Chinese place पर पहुचता है तो अब वहाँ किर्णाबर वगरा कोई भी नहीं होता अब next scene में हमें दीखता है कि police investigation स्टार्ट हो चुकी है जो सब area में suspect है इन सब को police ने उठवा लिया है इनके voice sample अब वो लेने वाले है पुलिस की meeting चल रही होती है इसमें कहा जाता है कि दो मिनिट के नीचे ही ये सब call करता है यानि कि ये call कोई भी trace ना कर पाए ये बहुत intelligent और cunning है ये हान का बेटा है तो इन पर pressure भी आप बढ़ने वाला है हान के घर पर हमें बहुत सारे police वेगरा दिखते है हान को समझा रहे होते हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा हम जल से जल उससे ढूंड लेंगे अब phone वेगरा वो सब कुछ टैप करने वाले होते है पुलिस हान से पूछ रहे होते हैं कि क्या उसे किसी पर शक है हान कहता है कि मैंने सालों में बहुत सारे enemies बनाए है मैं अगर नाम लूँगा तो यह impossible बन जाएगा हान कहता है कि एक honest citizen की तरह मैंने live जी है मैं news anchor हूँ तो इसमें मैंने बहुत सारे लोग को hurt कर ही दिया है हान parking में होता है और किर्णा पर उसके phone पर call करेगा इसका wait कर रहा होता है जब call आता है तो किर्णा पर कहता है मैं तुम्हें बताया था कि पुलिस को तुम्हें call नहीं करना है हान चीट कर पूछता है कि तुम हो कौन किर्णा पर कहता है कि फिर से इस तरह की mistake मत करना वो इसे फिर से call करेगा यह कहकर call रग देता है यह कहता है कि वो इन सब पर नजर रख रहा है अनके गाड़ी के बास ही एक पुलिस ओफिसर हमेशा होता है हान जब सोया हुआ होता है और पुलिस ओफिसर का भी कुछ ध्यान नहीं होता तो एक चाइनीज पार्सल वाला इसके गाड़ी उपर कुछ लगा कर जाता है पार्सल वाले के बारें पता चल जाता है कि इस चाइनीज वाले को पकड़ लेते हैं पर इसे पता नहीं होता सिर्फ एन नोट गाड़ी पर लगा कर आनी है इसके लिए पैसे दिये गए थे हान से जब पुछा गया था कि क्या उसने किसी को हर्ट किया है तो अब उसे याद आता है कि एक ही आदमी था जिसको उसने सबसे ज़ादा बरबाद किया था उसके जैनल में एक आदमी काम करता था पर उसने ब्राइब ली थी और गलत न्यूज उसने दे दी थी हान अगर जाता तो इस मैटर को दबा सकता था ये आदमी उसे गिड़िडा रहा था हान ने अगर ये रिपोर्ट कर दिया तो इस आदमी की नोकरी तो जाएगी पर ये जेल में भी जा सकता है हान माना नहीं था इस आदमी को इसके बाद दो-तीन साल तक जेल हो चुकी थी जो पुलिस ओफिसर होता है किसी को पता ना चले इसलिए हान की डिक्के में ही बन होता है अब दो-तीन दीन हो चुके है पर फिर भी हान गाड़ी में ही है और उसके साथ ये डिडिक्ट्यू भी है ये दोनों अब बहुत ही परिशान हो चुके होते है जीसुन फोन के पास कॉल काई वेट कर रही होती है पर उसकी मदर का उसे कॉल आता है इसकी मदर उसके बेटे के बारे में पूछती है वो कैसे कर रहा है स्कूल में कैसा है इसे बात करना चाहती है पर जीसुन अपनी मदर को कॉल रखने के लिए कहती है किर्णाइबर का कभी भी कॉल आ सकता है इसके बाद हान को किर्णाइबर का कॉल आता है किर्णाइबर कहता है क्या तुम्हारी वाइफ अपने बच्चे से प्यार नहीं करती मैंने उसे कॉल लगाया था पर वो एंगे जा रहा था हान कहता है कि प्लीज उसे माफ कर दो अब किर्णा पर इन दोनों को एक सिनेमा हॉल के पास पुलाता है जिसन घर पर अब बहुत ही डिप्रेस्ट हो चुकी होती है उसे कुछ भी करने का मन नहीं हो रहा होता ये बात लेती है और फोन के पास भी नहीं बैठती हान उसके पास जाता है और चिट गया होता है जिसन जब रोने लग जाती है तो इसे वो सहारा देता है सब कुछ ठीक हो जाएगा और उनका बेटा उन्हें मिल जाएगा ये सब वो उसे कहता है जो पुलिस ओफिसर है एक कार की ट्रंग में ही है अब ये दोनों सिने में हॉल किया जा रहे होते है हान जब ट्राफिक में अड़कता है तो डाइरेकली वो फूटपाथ पर गाड़ी ले लेता है वहाँ से चलता जाता है किन्यापर इसे कॉल पर कहता है कि आज तुम्हें लॉंग ड्राइव लेनी है किन्यापर इन्हे अलग-अलग location देता रहता है किन्यापर से पूछने पर किन्यापर कहता है कि मैं सिर्फ ensure कर रहा हु कि तुम्हारा कुई पीछा वेगरा नहीं कर रहा यह कहता है कि जब मुझे सब कुछ ठीक लएगा तो actual location में तुम्हें बता दूँगा इसके बाद एक माउंटन की लोकेशन इन देता है जो पुलिस ओफिसर ट्रंक में होता है यह सब को सुन पाता है पुलिस के वह यह सब इनफॉर्म हो जाता है और किन्डाबर इन से कहता है कि अब तुम रोपवे में चले जाओ पाड के उपर तुम्हें तुम्हारा बेटा मिलेगा जब उपर जाते है गाड़ी का दर्वाज़ ओपन होता है तो वहाँ एक आदमी आता है और गाड़ी लेकर चला जाता है इस गाड़ी के डिक्की में ही डिटिक्ट्व है जब वह उपर पहुचते है तो वहाँ इन्हें अपना बेटा नहीं मिलता अब रात हो चुकी है पर अभी इन्हें कुछ भी पता नहीं चला है जो पुलिस ओफेजर गाड़ी के डिक्की में ही था उससे भी अब कॉंटाक नहीं हो रहा अगले दिन पुलिस ओफिसरे बंदा हुआ होता है और एक रिमोट जगाँ पर इसे रखा गया होता है यह जब उठता है तो पुलिस को क्वाल लगाता है इससे पूछा जाता है कि क्या हुआ था किन्या पर कहा है तो यह खेता है कि उसे कुछी पता नहीं है गाड़े की डिक्की जब खुली तो इसे बेहोस कर दिया गया था और इसकी आग खुली तो डारेक्ली सुमसान जगा परिया था हान ने उसकी चानल में कि जिस आत्मी को जेल में डलवाया था उस आत्मी का वो पता कर लेते हैं उसे question के लिए बुला जाता है इसे बूछा जाता है कि जिस दिन kidnapping हुई थी तब वो कहा था यह अलग city में था और इसका proof भी इसने दिया हुआ है forensic team के जो members होते हैं discuss कर रहे होते हैं तब कहते हैं कभी भी voice 100% match नहीं होता voice जब पहचाना जाता है तो 100% match नहीं कर रहा होता यह similar होता है पर फिर भी match नहीं कर रहा तो यह problem होती है हान अब frustrated हो जाता है फिर से DK में police officer होता है तो गाड़ी यह speed breaker से वेगरा चलाने लग जाता है सब frustration वो police पर निकाल रहा होता है एक दो दिन और भी गुजर जाते है फिर से किर्नापर का call हान को आता है हान बुशता है तुम्हें तो तुम्हारे पैसे मिल चुके है अब मेरे बच्चे को जाने दो किर्नापर कहता है कि तुमने police को contact किया था जैसा होना चाहिए था वैसा नहीं हुआ है अब वो उसके बच्चे को मार देगा इसके धमकियों दे रहा होता है हान केता है ऐसा मत करो तुम्हें जो भी चाहिए और भी तुम्हें पैसे में दे सकता हूँ यह इसे और भी hundred की डॉलर्स देने के लिए मान जाता है किन्नापर केता है किया मैं तुम्हें last chance देने वाला हूँ हान अब पच्टावा करने लग जाता है जो पुलिस ओफिसर उसके साथ होता है इससे हो बात कर रहा होता है यह कहता है कि मेरे पास गन विगरा नहीं थी पर फिर भी मैंने बहुत सारे लोगो को मारा है यह जो काम करता है इसमें रूतलेस्ट था मैं अपने आपको गौड समझता था मुझे लगता था कि जो सब मुझे चाहिए यह सब मुझे मिल सकता है मैं लोगों के साथ कुछ भी कर सकता हूँ अब देखो मेरा क्या हाल हो चुका है भगवान मुझे पनिश कर रहा है इसे उस कौप पर भी दया आ रहे होती है यह कहता है कितने दिनों तक तुम घर नहीं गए हो यह पुलिस कहता है कि तुम्हारा गुसा भी सही ही था कभी-कभी हम अच्छे से काम नहीं करते किर्णा पर अब डिरेक्ली कौल नहीं करता वो जी सुन को लेटर लिखता है इस लेटर में लिखा होता है कि इस टाइम पर तुम एक जगा पर आ जाना वो अप किसी पर भी टरस्ट नहीं कर सकता उसने अगर इस बार सही से पैसे वगने दी दिये तो उसका बेटा उसे रात तक मिल जाएगा अब जीसुन पुलिस को बहान बनाती है कि वो जर्च जा रही है और वहाँ से निकल जाती है हान को पता चलता है कि जीसुन जब वहाँ नहीं है तो वहाँ से भागते भागते हो जर्च में जाता है यहाँ पर कही भी उसे जिसुन दिख नहीं रही तो यह बहुत ही वरीड हो जाता है जिसुन ट्राफिक में अड़क जाती है तो भागते भागते हो लोकेशन का पोश्ट थी है किन्यपन ने गार्बेज बैग में उसे और एक नोट छोड़ी हुई होती है कुछ लोगी गार्बेज बैग लेकर जा रहे होती है पर जिसुन इन्हें रोक लेती है इस नोट में और एक पता उसे दे दिया जाता है एक बड़े से बिल्लिंग के उपर उसे जाना है यह कहा जाता है यह भागते भागते ही जा रही होती है क्योंकि बहुत ही ट्राइफिक होती है यहाँ पोश्टी है पर लिफ्ट एंगेज होती है यह स्टेज से जाती है और उपर चर्टी चर्टी ठक जाती है यह ड्रीम करती है कि उसका बेटा उसके पास है अपने वेड़े को हग करती है उसका बेटा उसे उपर जाने के लिए कह रहा होता है अब वो बिल्डिंग के उपर जाती है और इसमें और एक नोट होता है अब इसे ATM में जाकर एक नाम पर टांसपर करने के लिए कहा जाता है जीसुन वहाँ पोच्छती है एट्यम में जाती है पर उसका जो पीन होता है यही काम नहीं कर रहा होता यहाँ बारिज भी चल रही होती है तो रो रो कर यह नीचे गिर जाती है यहाँ अनकॉंशेस ही है और इसके घर में इसे सुलाय गया है इसे मिलने के लिए चर्च के सब लोग आये होए है यहाँ फादर भी आये होए होती है तो जीसुन पैसे निकालती है और फादर को दे देती है फादरों को कहती है कि प्लीज मेरे बेटी के लिए कुछ करो आप प्रेयर करो, कुछ भी करो प्लीज मेरे बेटे को वापस ला दो जब हान यह सब देखता है तो सब पर चीट जाता है इन सब को घर से बाहर निकाल देता है हान को भी अपने बेटी की याद आती है वो अपने बेटी को किस तरह से चिटाता था उसके बेटा उसका मसाज करकर देता था यह सब उसे याद आता है यह बहुत ही साइड महसूस करता है पूलेस ने और एक सस्पेक्ट वो पगड़ा हुआ होता है इसका वोईस वेगरा सब कुछ मैच कर रहा होता है पर यह 100% नहीं होता इनका बहुत सारा शक इस पर ही होता है तो हान अब इसके पास जाता है इसके पहर पकड़ता है और कहता है कि प्लीज मेरा सन मुझे वापस देतो यह गिटगीनाने लग जाता है तभी हान के घर पर call आता है, यह किड्णाबर का call होता है, यानि कि जिसे इन्होंने पकड़ा है, यह किड्णाबर है ही नहीं, हान को जब अपने बेटी की voice सुननी थी, तो किड्णाबर ने उसे उसके बेटी की voice सुना ही थी, पर यह सब forensic वालों रेकॉर्ड कर लिया था, ज अब भी इनका बेटा किड्णाब भी है, जब हान लंच कर रहा होता है, तो किड्णाबर उसे call लगाता है, हान कहता है, तीस मिनिट के बाद call करना, अब मैं खाना खा रहा हूं, जिस उन हान पर जिर जाती है, यह तुम ने क्यों किया, तुम इससे give up नहीं कर सकते, हान जबे भी जिन्दा है, इसकी आवाज उसने सुनी है, तो फिर से मोटिवेट हो जाता है, किड्णाबर इसे एक जगा पर बूलाता है, यह जल्दी से वहाँ पहुच जाता है, यहाँ फिर से traffic होती है, तो भागते-भागते मेले में आ जाता है, इस मेले में ही exchange होने वाला ह इसका बेटा उसे merry-go-round की यहाँ मिलेगा, ऐसा किड्णाबर ने उसे कहा होता है, पर इसे वह वहाँ नहीं मिलता, अब 44 डेस गुजर जाते है, और इसके बेटी की लाश इन्हें नदी में मिलती है, इसके साथ एक tape recording भी होती है, किड्णाबर ने इसके बेटी की voice record कर लि गले लगाता है, इसे वो intimate होना चाहता है, पर यह इसे जड़क दिती है, यह कहती है, कि मुझे मेरा ही बेटा चाहिए, मैं फिर से कोई भी बच्चा नहीं होने दे सकती, यह रो रोकर कहती है, कि मेरा बेटा मुझे फिर से वापस ला दो, किन्नाबर ने इनके बेटी को ज कुम्प्रिट कर रहा हो, यही इनाफ है, और मुझे उसके साथ और भी टाइम स्पेंड करना चाहिए था, हान को अपने बेटी की बहुत याद आती है, और यही रोने लग जाता है, यह पुलिस कहता है, कि हम 100 बसे उसे ढून लेंगे, कभी भी बच कर जा नहीं सकता, अब इन न्यूस हान ही देने वाला होता है, जब इन न्यूस दे रहा होता है, तब इसे सब कुछ रिटेल में समझाना पड़ता है, और यह रोने लग जाता है, यह सब से रिक्वेस्ट करता है, कि अगर आप इस आवाज को जानते हो, तो प्लिस पुलिस से कॉन्टेक करो, यह पर ही रोता है, पर फिर भी न्यूस चैनल वाले यह कैमेरा इससे नहीं निकालते, हान के रोने से इनके शोकों ही बेनिफिट होगा, इसलिए कैमेरा इस पर ही रखते है, यही मूवी खतम हो जाती है, और हमें फैक्स दिये जाते है, यह जो किर्णैपर की वोईस थी, यह 1991 में रेकॉर्ड की गई थी, इसने बहुत सारे बच्चों के साथ यही किया था, इसकी इन्वेस्टिकेशन चलती रही और 420 सस्पेक को पुलिस ने इन्वेस्टिकेट किया था, 87 रेकॉर्डिंग्स एनलाइज की गई थी, कभी भी उन्हें किर्णैपर नहीं मिला, यह यही हार्ट ब्रेकिंग वीडियो आज हम खतम करते हैं